नाटक की बात कर रहे हो, उसमें भी जानबूझ के प्रैक्टिस करोगे, परफॉर्म करोगे ना, उसमें टाइम उसका बाउंडेड होगा, लिमिटेड होगा, आपको एक थीम रखनी पड़ेगी, उसी अकॉर्डिंग आप चीज़ों को परफॉर्म करते हो। I hope मेरी बात समझ रहे होंगे, है ना। तो हम उनको देखेंगे। आ, कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ इसके टाइप्स होते हैं। आ जाता है डेलिबरेट लर्निंग के टाइप्स कितने होते हैं, एग्जाम में आता है, ऐसे पूछता टाइप ऑफ डेलिबरेट लर्निंग। जैसे आप तो पढ़ ही रहे हो डेलिबरेटली, डेलिबरेट एक जाने के सायासपूर्वक, उसके भी तरीके होते हैं, उसके भी मेथड्स होते हैं, उसको हम डिस्कस करेंगे। और कौन सा वाला मेथड हम यूज़ करते हैं अपने ट्रेनिंग सेशन के लिए, गेटिंग और नॉट, इसके बारे में मैंने पहले एक बार हल्का सा, जब मैंने कहा था साइकोलॉजी में आज यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, हल्का सा मैंने ब्रीफ किया था, दो, दो, दो चार पॉइंट डाला था, उसको हम डेप्थ में जाकर सीखेंगे, ठीक है। सायास पूर्वक मतलब होता है जानबूझ के आप चीज़ों, किसी चीज़ को जानबूझ के कर रहे हैं, फिर उसमें क्या होता है, कुछ गड़बड़ियाँ आती हैं, फिर क्या करते हैं आप उसको रेक्टिफाई करके फिर उसे सही करते हो। जैसे आप टेस्ट सीरीज़ देते हो, टेस्ट सीरीज जानबूझ के देते हो ना, अनजाने में थोड़ी दे देते हो, फिर उसमें कुछ गलतियाँ होती हैं, आप नहीं परफॉर्म कर पाते हो, फिर दोबारा उसको प्रैक्टिस करते हो और फिर परफॉर्म करते हो, है ना। तो ये सब चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। डेलिबरेट प्रैक्टिस ये हो गई। चलिए हम आगे इसमें बढ़ते हैं। डेलिबरेट जो प्रैक्टिस होती है या डेलिबरेट लर्निंग तीन तरह की होती है। एग्जाम में ऐसे सीधे सीधे पूछता, डेलिबरेट लर्निंग इस कितने टाइप का होता है, तो एग्जाम में ऐसे आता, सायासपूर्ण सीखने तीन पद्धति से होता है। जो, जो हमारा लर्निंग होती है, इसने सायासपूर्ण लर्निंग जो सीखना होता है तीन पद्धति से होता है, थ्री मेथड से होता है। उसमें फर्स्ट मेथड क्या है, rote learning method, rote learning method. Second one क्या है, trial and error learning method, ये भी मैंने बताया था आपको। Then rational learning, rational learning क्या होती है, इसकी हिंदी मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बदल रखी है, अच्छा लिख रखा है मैंने लास्ट टाइम जब लिखा था रोट लर्निंग, ट्रायल एरर और रेशनल, आज इसकी हिंदी भी आपको परिपाठी पद्धति। परिपाठी अगर सीधे सीधे हिंदी आ जाए तो फिर ब्लंडर हो जाएगा, समझ में नहीं आएगा, है कि नहीं। परिपाठी लर्निंग, परिपाठी लर्निंग को क्या बोलते हैं, रोट लर्निंग बोलते हैं। परिपाठी, हिंदी भी डेंजर है, देख लो, ध्यान रखियो आप। परिपाठी बोलते हैं इसे, क्या बोलते हैं, परिपाठी। आपकी रोट लर्निंग हो गई। Then है भूल प्रयास से सीखना, ट्रायल एरर लर्निंग, भूल प्रयास से सीखना, इसे हम बोल देंगे ट्रायल एंड एरर लर्निंग, ये भी होती है।
सर जो डेलीबरेट लर्निंग होती है ये प्री प्री प्लान होती है ना सर?
क्या होती है?
प्री प्लान मतलब पहले से सोच समझ के मतलब पढ़ना पड़ता है, पहले से प्लान करना पड़ता है।
हाँ हाँ
और जो ये दूसरी वाली होती है सडनली होती है सर।
हाँ, सडनली होती है। तो डाउट क्या इसमें?
सर एक ही देखो मुझे।
यही तो मैं बता रहा हूँ ना सुबह से आज की, जैसे प्रैक्टिकल वगैरह करना होता है तो सोच समझ के पहले से प्लान करके करते हो, है ना। जैसे आपका, जैसे अभी पढ़ रहे हैं हम, क्लास ले रहे हैं, तो हमारा क्या है, डेलिबरेट लर्निंग तो है। हमने शेड्यूल करा है कि हम एक से नौ से एक हम क्या POT पढ़ेंगे, ये डेलिबरेट लर्निंग। ऑलरेडी उसका सिलेबस सब डिफाइंड रहता है, चीज़ें रहती हैं, आप जानबूझ के करते हो उसे, सोच समझ के करते हो उसे, आप उसको इंपॉर्टेंस देते हो, उसका मेथड्स होता है, उसका टाइम बाउंडेशन होता है, उसके तरीके होते हैं, इंस्ट्रक्टर उसको बताता है, ठीक है। और जो इंसिडेंटल लर्निंग होती है, अचानक से एक्सीडेंट होना, इंसिडेंटल लर्निंग है, एक्सीडेंटल लर्निंग है वो, है ना। अचानक से हो गया, कुछ पता थोड़ी, प्लानिंग थोड़ी करते हैं हम उसकी, अचानक से चीज़ें हो जाती हैं, उसकी बात हो गई यहाँ पे। तो इसकी हिंदी आप ध्यान रखना, परिपाटी पद्धति जिसे रोट लर्निंग मेथड बोल देते हैं। नेक्स्ट है भूल प्रयास से सीखना, ट्रायल एंड एरर लर्निंग। भूल प्रयास से सीखना, इसे हम क्या बोल देते हैं, trial and error learning. Next आता है बुद्धि संगत सीखना, बुद्धि संगत सीखना, इसे हम रेशनल लर्निंग बोल देते हैं। बुद्धि संगत सीखना क्या बोल देते हैं हम, रेशनल लर्निंग, जिसकी मैं बात कर रहा था ना पहले, मैंने कहा था आगे आके डिटेल में बताऊंगा ना। देखिए जो रोट लर्निंग होती है बच्चा लोग, रोट लर्निंग हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं, जो कम आईक्यू वाले लोग होते हैं। कम आईक्यू वाले लोग मतलब जो बच्चे होते हैं, उनको पता नहीं रहता, उसमें सोचते समझते नहीं है, सब हम लर्न कर लेगा। थ्री इडियट में देखा था कि नहीं आपने, सब तुम लिखता हम लर्न करता है ना, चतुर है ना, वो सब लर्न कर लेता। उसमें देख रहे हो थोड़ा थोड़ा बदल दिया उन्होंने, सब बलंडर हो गया, <laughs> याद कर लिया उसने, है ना। वो रट, जो चंद वो रहता है ना, पूरा याद कर लेता पूरा, वो रोट लर्निंग वाला रहता है, वो समझता समझता नहीं उसमें बच्चा। ये छोटे बच्चे रहते हैं, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बड़का एप्पल, है कि नहीं? नहीं, बचपन में पढ़ते हैं, उनको पता नहीं होता एप्पल क्या होता है, जान जाते हैं, पहले नहीं जानते थे। ये सब चीज़ें होती हैं। तो परिपाटी, अगर बच्चे को मैडम ने पढ़ा दिया ए फॉर एप्पल, आप पढ़ा दो ए फॉर एरोप्लेन, देख लो घर उठा लेगा सर पे अपने। कभी ट्राई करना, घर में छोटे बच्चे रहते हैं, ये फॉर एरोप्लेन मैं इंजीनियर हूँ, मैं देहरादून पढ़ता, D for Dehradun, D for doggy जाने का, वो आपसे दुश्मनी भी कर लेगा उसके बाद, है कि नहीं? समझ रहे हो कि नहीं? तो परिपाटी रोट लर्निंग होती है, इसमें बुद्धि उद्धि नहीं लगाते हैं लोग, बस दे धनाधन रट्टा मार, है ना, कुकर बना दिमाग को रट्टा मार। जैसे आप क्या इसको कब इस्तेमाल करते हो आप, जैसे कि हम आपको बहुत ज़्यादा असाइनमेंट दे देते हैं, आपको कह देते हैं कल सारे प्रैक्टिकल चेक, चेक करेंगे, कल नोट चेक होगी, फिर बैकग्राउंड में एक म्यूजिक सिस्टम लगाते हो, वो बजता है, आप उसमें बीच में गाना बदल रहे हो तो लिख रहे हो, तो पता नहीं है क्या लिख रहे हैं, लेकिन लिखे जा रहे लिखे जा रहे हैं। दो बज गया, तीन बजे, फिर तीन बजे दोस्त को फ़ोन करते हैं, तो ने कर लिया, मैं तो सो रहा हूँ, कल बोल दूंगा मास्टर को बुखार आ गया था। फिर ये सोचता है कि यार ये तो सही सोच रहा है, हमें भी यही सोचना चाहिए, फिर अपना चद्दर डाला भी सो गया, है कि नहीं? तो इसमें क्या होता है, पर रोट लर्निंग में या फिर जो रट्टा मार लर्निंग में क्या होता है, आप बिना दिमाग लगाए चीज़ों को करते हो, इसमें कोई आप अपनी अकल नहीं लगाते हो, जो, जो चीज़ रहती है उसे लर्न कर लेते हो, है ना, जो चीज़ रहती है उसे लर्न कर लेते हो, उसमें अपनी अकल वगैरह नहीं लगाते हो। बाकी दूसरी आती है इसमें भूल प्रयास से सीखना, ट्रायल एंड एरर लर्निंग। भूल प्रयास से सीखना मतलब ट्रायल एंड एरर लर्निंग, उसको हम देखते हैं क्या होती है trial and error learning. Trial error learning में क्या होती है, ये भी चीज़ सही होती है, लेकिन इसमें क्या होता है, पहले आप करोगे फिर गलती करोगे। जैसे साइकिल चलाने वाली बात थी, मैंने बताया सुबह आज, तो साइकिल चलाने में क्या होगा, आप पहले गिरोगे फिर सीख जाओगे, ऐसे नहीं करना होता है, घूमते समय ब्रेक मार के तब घूमना होता है, फुल स्पीड में नहीं घूमना होता है, घूमते समय थोड़ा बॉडी टेढ़ी करनी होती है। तो क्या होगा, धीरे धीरे सीख रहे हो, trial and error method, getting और नॉट. इसमें क्या होता है कि टाइम बहुत लगता है, आपके बीच में मनोबल डाउन हो जाता है, आप छोड़ देते हो। जैसे प्रोजेक्ट वगैरह कोई नया बनाते हो, उसमें कुछ नया करते हो, इन्वेंट करते हो, अपना कुछ सर्किट डिज़ाइन करते हो, तो कोशिश करते हो रन हो, नहीं हो रहा है, फिर मज़ा नहीं आता है, तो फिर बंद करके सो जाते हो।
वहाँ पे क्या करते हो, ट्रायल एंड एरर मेथड अपनाते हो। लेट कोई मैंने क्वेश्चन दे दिया था मैंने कल, उसमें कुछ क्वेश्चंस नहीं आ रहे होंगे तो आप ट्राई कर रहे होगे, या नहीं आ रहा है, फिर अरे नहीं आ रहा, दो तीन बार ट्राई किया फिर कोई बात नहीं है, आउट ऑफ सिलेबस लग रहा है, मास्टर जी से पूछ लेंगे, है कि नहीं। तो ये सब चीज़ें होती हैं। आप ट्रायल एंड एरर में अपनाते हो, थोड़ी सी कोशिश करते हो, गलतियाँ होती हैं, प्रॉपर मेथड यूज़ नहीं कर पाते हो, फिर कह देते हो सब मोह माया है, कुछ नहीं रखा जीवन में, चादर उधर सो जाओ, है कि नहीं। बुद्धि संगत, अ, सीखना, रेशनल लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें आप अपनी अकल बुद्धि जो होती है खोपड़ी को लगा के सीखते हो। इसमें एक चीज़ आती है, क्या आती है इसमें, जो ट्रेनी रहता है वो सोचता है व्हाट क्या है, है ना, वाई क्यों है, क्या है, क्यों है और कैसे है, हाउ. इन चीज़ों का इसमें क्या अमलगम होता है, इन चीज़ों का इसमें सम, क्या होता है, इसमें मिश्रण होता है। मैं आगे लिखवाया हूँ, लिखवाऊंगा आगे। तो इसमें तीनों चीज़ का क्या होता है, इसमें सम्मिश्रण होता है, तीनों चीज़ का, what, why, how, इन चीज़ों पे वो बात करता है, क्या है, क्यों है, कैसे है। इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं, कौशल परीक्षण में करते हैं। जो हम आप सीख रहे हैं ना, आप वोकेशनल ट्रेनिंग में जो होती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो हम लोग सीख रहे हैं, कर रहे हैं, what, why, how, हम इसे यही कहते हैं ना, क्या है, क्यों है, कैसे है। आप लोग फिर बताते हो ये है, ऐसे है, ऐसे है, है कि नहीं, अपनी अपनी भाषा में बताते हो आप लोग। तो जो बुद्धि संगत सीखना होता है, इसका इस्तेमाल आप करते हो, इसी के इस्तेमाल करके बच्चों तक पहुंचाते हो कंटेंट को, अपने इंस्ट्रक्शन, जब इंस्ट्रक्टर बनोगे आप, इसमें आप बच्चे की साइकोलॉजी भी जानोगे। उसे इसमें क्या होता है ना कि बच्चा क्या करता है, पहले देखता है, समझता है, फिर करके देखता है, अपने से करेगा। इंस्ट्रक्टर का सबसे बड़ा रोल क्या, इंस्ट्रक्टर क्यों नाम रखा गया, अनुदेशक, अनुदेश करना, उसे निर्देश देना। आप जब अनुदेशक बनोगे करके थोड़ी वहाँ पे, जैसे हम लोग भी बहुत ज़्यादा करते थोड़ी आपके साथ हैं। हमें सर क्या करते हैं, बेटा ये इक्विपमेंट है, इसमें आईसीज लगेंगे, करके दिखाओ। हमने आपको इंस्ट्रक्ट किया, खुद करते हो, गेटिंग एंड ऑन। यही चीज़ आपको भी करना पड़ेगा। आईटीआई में जाके बहुत ज़्यादा पढ़ाने की जरूरत नहीं है, पढ़ाने की ज़रूरत है मतलब, लेकिन आपको इंस्ट्रक्ट करना है <laughs> आपको इंस्ट्रक्ट करना है, मतलब आपको गाइड करना है, है ना, गाइड करना है साथ में। जैसे हम लोग डस्टिंग करते हैं तो मैं भी डस्टिंग थोड़ी देर करता हूँ, फिर कहता हूँ नहीं गुरुजी रहने हम करेंगे। तो इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन हुआ कि नहीं, कैसे करना है। पहले ऊपर से डस्टिंग कैसे करते हैं पता है नहीं, किया करवाएंगे अगले अगले। पहले ऊपर से इस तरह मारते हैं कपड़ा, फिर यहाँ पे गिरेगा, फिर नीचे मारेंगे, ताकि ऊपर से नीचे, पहले नीचे झाड़ दिया फिर ऊपर झाड़ोगे तो ज-, साफ किया सब बराबर है, तरीका होता है ना डस्टिंग का। फिर नीचे झाड़ू लगेगा, सब सफाई हो गई, है कि नहीं। बाकी तो बच्चे ही कर देते हैं ऐसे बैठने के बाद, है कि नहीं। <laughs> वो डस्टिंग खतरनाक होती है। तो इसमें हो गया बुद्धि संगत सीखना, रेशनल सीखना। इसमें आपको क्या होता है, इंस्ट्रक्टर आप अनुदेशक रहेंगे, उसमें सबसे बड़ी चीज़ है आपको इंस्ट्रक्ट करना भी आना चाहिए, आपसे बच्चों से काम करवाना भी आना चाहिए, है ना। इसीलिए तो अनुदेशक आपको बताया जा रहा है। आधे हैं आप, आधे राम है, आधे नहीं, आधा शिव है, आधा पार्वती, दोनों रूप में रहना पड़ेगा आपको। मेरी बात समझ रहे हो? वो वाली फोटो हैं?
अर्धनारीश्वर।
और बस वो जब वही भगवान है ना। <laughs> चलो आ जाओ। तीन चीज़ों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, है ना। ये सर आधी साड़ी पहन के आए क्या कल से फिर पांडे जी? <laughs> हैं? ऐसा करोगे क्या तुम लोग? तो ये सब चीज़ें बुद्धि संगत रेशनल लर्निंग सीखना पड़ेगा। साड़ी रा, रा, रात में हॉस्टल में लाके साड़ी पहन के सीख रहे हैं, साड़ी पहनने के प्रदर्शन कर रहे हैं लोग बैठ के, है कि नहीं? सर ने कहा था, तो ऐसा मत करना तुम लोग, ठीक है। बुद्धि संगत रेशनल लर्निंग हो गई, समझ गए? रेशनल लर्निंग हो गई, आपको इन चीज़ों को ध्यान रखना। बाबा रामदेव को देखा आपने सूट में? सूट में देखा कि नहीं? दिल्ली में जब भागे थे बाबा। <laughs> रोट लर्निंग मेथड। अब रोट लर्निंग मेथड में देवी जी हैं, है ना, इन्होंने रट्टा मारना शुरू किया है। इसी इसी फोटो में सब समझ में आ जाए। पांडे जी पकड़ रहे हैं कि नहीं? इसमें क्या दिख रहा है आपको पांडे जी?
किताबें पर बैठी हुई लड़की और पढ़ रही है।
पढ़ रही है,
लग रहा है संविधान का बुक लिए है।
संविधान के लिए है, पूरा खत्म कर दिया उसने, हैं? तो क्या है इनका, क्या है जो रोट लर्निंग होते हैं, ये बुक को पूरा राट चाट डालते हैं, ये मोटी मोटी किताबें पढ़ते हैं, है कि नहीं? उनको कह दो सब यहाँ से नीचे सब पढ़ डाली है, ऊपर पहुँच गए पढ़ते पढ़ते, है कि नहीं? ये रोट लर्निंग में क्या होता है, रट्टा मारते हैं लोग यहाँ पे। यहाँ पुरुष भी हो सकते हैं, पांडे जैसा तोंद वाला भी हो सकता है यहाँ पे, लेकिन बनाया नहीं हमने, फोटो खराब होती है ना बार बार, है कि नहीं? तो है
इतना कहाँ निकला है?
अभी नहीं, पाँच पाँच पराठे खाओगे तो हो ही जाएगा बेटा। तो ये सब चीज़ें हो गई, ठीक है। तो इसमें क्या हो गया, बच्ची पढ़ रही है यहाँ पे, इन्होंने बुक ले रखा है, इन्होंने रट रट्टा मारा है, A for apple B for ball, ये सब पढ़ रहे होंगे यहाँ पे। तो ये होता है रोट लर्निंग में क्या होता है, आप किसी चीज़ को कंठस्थ करते हो नहीं, जैसे कि आपसे आप आजकल आजकल POT की डेट कर रहे होंगे आप। एनएसडीसी कब बना था?
सर दो हज़ार तेरह में।
चुप रहो, 2013 में।
दो हज़ार पंद्रह।
वेरी गुड।
N S Q
N S D
दो दो चौदह चौदह अप्रैल दो हज़ार पंद्रह में एन एस
हम्म
कौन सा sir? N S D C
हम्म no वही वही वाला, हाँ
नौ नवंबर दो हज़ार चौदह।
नौ नौ बता देखो बुलंदर हो गया तुम तीनों दोस्त नहीं, फैसला करके बता देना। जो आप 2013 बताते हो एनएसडीसी का, एक बच्ची ने पूछा था इलेक्ट्रिकल की, वो ऑर्डिनेंस था 2013 में, उसे बाद में रेक्टिफाई वगैरह किया गया था, लेकिन 2008 से स्टार्ट, सबसे पुरानी वही तो है, सबसे एनएसडीसी सबसे पुरानी। जो सेक्शन लिखते हो ना एट बी सी लिखते हो 2013 एक्ट ऐसे करके, तो 2013 है एक्ट से हुआ था, उसके थ्रू हुआ था। तो आप लोग भूल गए हो ना, टेस्ट होने वाला। हाँ जी,
भूल नहीं हम कंफ्यूज कंफ्यूज दो हज़ार आठ दो हज़ार तेरह
आप क्लियर है? इसलिए मैंने पूछे। 2008 है, अगर किस एक्ट के थ्रू आया है तो 2013 है, पूछेगा पता है। हाँ, स्टेबलाइज एक्ट वगैरह जो दो, 2013 है, नहीं लिखा जाता है, मैंने पूरा पीपीटी में प्रोवाइड भी कराया था ना, सेक्शन ए ओ फलाना ढिमकाना 2013। हम्म। तो चीज़ें समझ में, रोट लर्निंग हो गई। रोट लर्निंग में क्या करेगा, पेज फाड़ देंगे देख देख के हम, है कि नहीं? <laughs> तो ये सब चीज़ें हो गई। रोट लर्निंग में आपकी आ गई चीज़ें, है ना सर। जो चीज़ें डिफिकल्ट रहती वही पूछते हैं, आप आसान वाला पूछते ही नहीं। चलो पढ़ते हैं इसे, देखते हैं क्या होता है। तो क्या हुआ वुमेंस डे का, कुछ हुआ?
सर उन्होंने बोला ट्वेल्व मिनट का टाइम है और उसमें चाहो तुम अपनी क्लास के चार गर्ल्स को ले लो सिंगिंग कर सकती हैं या कुछ भी और नहीं है तो फिर ट्वेल्व मिनट पूरा यूटिलाइज करें एक नाटक कर भी कर सकते हो मतलब।
हाँ, दो मिनट बहुत होता है, बारह मिनट।
यस सर तो दो दो ऑप्शन है मतलब कुछ भी कर
हम्म, तो, तो नुक्कड़ नाटक है, गाना तो सब गाते हैं, दिल दिल जले वाला गाना गाना शुरू कर
गाना नहीं गाना
उनमें से सब कुछ है एक्टिंग प्ले डांसिंग सब
देंगे, तुम ही हो तुम ही हो तुम ही आना है कि नहीं?
कर सकते हो लेकिन नाटक भी कर सकते हो बारह मिनट है बस। नहीं तो म्यूजिक अपना लगा सकते हो।
हाँ हाँ, साउंड बॉक्स हाँ अपना करना पड़ेगा।
और
सर तैयारी कब करेंगे?
तैयारी अभी करेंगे, अभी पहले
ये यही सर मतलब यही था मतलब यही बोला उन्होंने कि अब तुम्हारी मर्जी है बारह मिनट को क्या कैसे यूटिलाइज कर सकते
यस
चलो मैं अभी, अभी मैं यूटिलाइज फटाफट करता हूँ, फिर तब सबसे बढ़िया वही होता है, प्ले सबसे बेस्ट है।
सर यस सर हाँ मैं मैंने भी यही बोला था वहाँ पे।
प्ले करेंगे हम।
हम्म, प्ले बेस्ट है सर।
और पूरा टाइम दिया सर मैंने वो
मैंने बोल रखा है ये।
हम्म।
दस मिनट दे रहे थे मैंने बारह मिनट करवाया।
क्या दिया तुमने?
सर मतलब बारह मिनट और
दो मिनट बढ़वा लिया तुमने? <laughs> बहुत बढ़िया। मतलब सुबह थोड़ा सा मैंने वो बुट्टी दे दी थी, उसके काम करेंगे वहाँ तक है ना, चूड़ी दे दी थी मैं सुबह सुबह है। मुझे आइडिया रहता है, मैं गया ऊपर बोला ना कि कुछ करवाओ आप लोग क्या कर रहे हैं, है कि नहीं, क्या, क्या हो रहा है? तो फिर मैडम ने बोला चलो करते हैं, मैम अच्छी हैं लोग, मैम बहुत अच्छी हैं। चलो यहाँ पे हम करते हैं परिपाटी पद्धति, rote learning method, rote learning method. आपको भी टाइम दिया जाएगा फिर, अभी मैं थोड़ी देर में छोड़ दूंगा, आप जाके ईडी हॉल में फिर प्रैक्टिस करना, ठीक है?
सर मन नहीं लग रहा पढ़ाई अब ध्यान नहीं रह रहा है।
पढ़ाई मन नहीं लग रहा है?
उस दिन भी सर पढ़ा रहे थे डी फ्लिप फ्लॉप ध्यान वही था कंपटीशन में।
हाँ, चलो कोई, चलो कोई नहीं, रोट लर्निंग है, कोई कठिन नहीं है। यहाँ पे तो <laughs> किसी भी जानकारी को बार बार दोहरा कर या रट कर कंठस्थ, अमित अंकित समझ में आ रहा है, पकड़े हैं कि नहीं? कंठस्थ समझना परिपाटी पद्धति कहलाती है। कंठस्थ समझना परिपाटी पद्धति कहलाती है। किसी भी जानकारी को, किसी भी जानकारी को टेप दिया, किसी भी जानकारी को बार बार दोहरा कर या रट कर ब्रैकेट के अंदर कंठस्थ समझना परिपाटी पद्धति कहलाती है।
कुछ लोग नहीं कहते हम खाली लिख सकते हैं, बोल नहीं सकते। नहीं, एक बारी मैंने कहा था कि कुछ शुरू शुरू में ना, तो एक दो लोग, प्रताप, हाँ प्रताप ही है ना वो व्यक्ति, हाँ, याद, याद होता है। तो प्रताप कौन सा वाला है? वही वाला है, फोटो वाला है कि नहीं? कंठस्थ, कंठस्थ इसमें घिस घिस के रट रट के नहीं, जैसे एक कम एक, दो हम दो, दो हम दो, ऐसे करते हैं ना लोग, वैसे रटते हैं सुबह सुबह, चूरन खा खा के, हॉस्टल में घूम घूम के, है कि नहीं? किसी भी जानकारी को बार बार दोहरा कर या रट कर या कंठस्थ समझना परिपाटी पद्धति कहलाती है। गेटिंग और नॉट? चीज़ें क्लियर है? इसे क्या कहेंगे हम? परिपाटी पद्धति कहलाती है। I hope everyone getting this one, है ना? अभी मैं जा रहा हूँ, फिर बच्चे ऊपर जाके थोड़ा मोटिवेट करना पड़ेगा, तब पार्टिसिपेट करेंगे ना। थोड़ा आप लोग कभी बढ़िया सामने वाले रहने चाहिए ना। तो मैं दूसरे ट्रेड में बता देता हूँ, सबको पार्टिसिपेट करना, बहुत बढ़िया परफॉर्म करना है, है ना? हैं? लड़के ताली बजाएंगे,
बॉयज़ के लिए नहीं है सर, बॉयज़ not
बॉयज़ के लिए नहीं। gender पद्धति में दोष, डिफेक्ट्स इन मेथड्स, रस्सा कसी करवाते हैं तुम लोग, है ना?
सर, पर हमारे लिए भी होना चाहिए।
क्या?
रस्सा
चलो आ जाओ। पद्धति में दोष, defects in methods, defects in methods हम कंप्लीट कर लेते हैं ताकि इनको कष्ट ना हो कि हमने पढ़ाया नहीं गया है कि नहीं। पद्धति में दोष, इसमें क्या होता है? इसमें मेथड देखो, वही रणछोड़ दास क्या था वो, चतुर, चतुर जो रहता है वो वाला है, चतुर। बिना सोचे समझे करने से गलतियां होने की संभावना अधिक होती है। बिना सोचे समय समझे कोई भी काम कर रहे हैं आप, बिना सोचे समझे करने से गलतियां होने की संभावना अधिक होती है। ये थोड़ा तमिल लैंग्वेज है, समझे ना, भावनाओं को समझ के बस लिख लेना। बिना सोचे समझे करने से गलतियां होने की संभावना अधिक होती है। व्यक्तिगत विचार प्रकट करना मुश्किल हो जाता है। पहला था बिना सोचे समझे करने से गलतियां होने की संभावना अधिक होती है। सेकेंड पॉइंट है व्यक्तिगत विचार प्रकट करना मुश्किल हो जाता है। व्यक्तिगत विचार प्रकट करना मुश्किल हो जाता है। व्यक्तिगत विचार प्रकट करना मुश्किल हो जाता है। बॉयज अभी आप क्या करोगे इस लाइन में, हाँ, इस लाइन से इस वाले लाइन वाले जाएंगे। ईडी हॉल में जितनी भी, अ, चेयर वो टेबल्स वगैरह है ना, उनको एक साइड में करके आना आप लोगों को ना, थोड़ा इनको स्पेस मिल जाता है कि वहाँ पे। चीज़ें क्लियर है ना? प्रताप होश उड़ गया है, धीरे उठ, बस इधर उधर करना है ना। <laughs> इधर में कम है, इधर में ज़्यादा बॉयज़ है ना, इधर वाले जाएंगे सीआर वाले, इधर ज़्यादा बॉयज़ थे। सीआर हाँ ऊपर जाना है, सारे टेबल को उधर कर देना है ना। इधर बॉयज़ कम है, इधर ज़्यादा है। तीन तीन छः अटेंडेंस लगा लेना वहाँ पे।
बिना सोचे समझे करने से गलतियाँ होने की संभावना अधिक होती है। व्यक्तिगत विचार प्रकट करना मुश्किल हो जाता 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 है, है ना। इंडिविजुअल इसमें क्या करते हैं आप, अपना नहीं दे पाते हैं उनको, समय अधिक लगता है। इसमें जो टाइम जो होता है अधिक कंज्यूम होता है। जो टाइम क्या होता है अधिक कंज्यूम होता है। रट्टा मार रहे हो आप, छूट जाता है, बीच में रह जाता है, है ना। तो इसमें समय भी ज़्यादा लगता है और काम भी नहीं हो पाता है। जैसे आपने देखा होगा स्पीच में आप लोग गए थे, वहाँ पे सबने रट्टा, अगर एक बार गाड़ी बंद तो गाड़ी बंद, दोबारा स्टार्ट नहीं हो रही थी, है ना। फ्लो में बोल दिया तो बोल दिया, जिसने जिसका रट्टा भयंकर है वो बोल बोल दिया, और जिसका रट्टा भयंकर नहीं वो एक बार एक बार रुका तो रुक गया, है ना। तो ये सब चीज़ें होती हैं।
सर कुछ लोग रीस्टार्ट भी हो रहे थे।
रीस्टार्ट भी हो रहे थे कुछ लोग, रीस्टार्ट रीस्टार्ट भी हो जा रहे थे उसमें, उनको मोटिवेट करो फिर दोबारा दोबारा बोलना शुरू कर दे रहे थे। अच्छा अनुभव था। नुक्कड़ नाटक बढ़िया होता है। कभी अगर वीडियो सर्च करना होगा तो आप दिल्ली यूनिवर्सिटी डी यू को करना या जामिया, बहुत बेहतरीन करते हैं वहाँ पे। डी यू या जामिया को वहाँ से आप थोड़ा सा ले सकते हो आइडियाज़।
सर हर दिन तो लड़कों के लिए होता है।
भूल प्रयास से पद्धति, trial and error method, trial and error method. Next है ट्रायल एंड एरर। लड़कों के लिए तो करवा रहे हैं ना, टेबल हटवाना है, है जगह बनानी है। भूल भूल प्रयास से पद्धति, भूल प्रयास से पद्धति, trial and error method, trial and error method, भूल प्रयास पद्धति, ट्रायल एंड एरर मेथड होता है, भूल प्रयास पद्धति, भूल प्रयास पद्धति, ट्रायल एंड एरर मेथड इसे बोल देते हैं बच्चों, है ना। इसको देखते हैं, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना है क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसे बता रखा है हमने। जैसे यहाँ देखिए, एक छोटा सा बच्चा है, ये क्या कर रहा है, इसके ऊपर खड़ा करने की कोशिश कर रहा है। एक ब्लॉक यहाँ रख रखा है इसने, एक बीच में रख रखा है, एक यहाँ पे रखेगा गिर जाएगा, फिर ट्राई करेगा, फिर रखेगा, फिर गिर जाएगा, है कि नहीं। ये कोशिश करते रहेगा, बाद में कभी कभी ना कभी खड़ा कर ही लेगा। आपने बचपन में ऐसा घर बनाया होगा ना, नहीं तो घर बिगाड़ा होगा अपने बहनों का, भाइयों का, जिन्होंने बना रखा होगा। तो लोग इतनी मेहनत से बनाते हैं, आप जाके है ना पैर मार दिया सब गिर जाता है बड़बड़ा के, है कि नहीं। तो ये ईट एंड ट्रायल मेथड होता है। इसमें क्या करते हो, मेरा ये बच्चा दिखाने का मकसद नहीं है, मेरा मकसद है कंसेप्ट बताने का। इसमें क्या होता है, बार बार आप क्या करते हो, यहाँ पे कुछ ब्लॉक्स वगैरह रखते हो, उससे क्या होता है बाद में गिर जाता है, फिर उठा के बच्चा रखता है, फिर खेलता है। जो बच्चे छोटे खेलते रहते हैं देखते हो ना, गुड़िया का कपड़ा पहनाएंगे फिर निकालेंगे, फिर पहनाएंगे, खेल दिन काट देंगे वो ऐसे ही करके, है ना, क्योंकि वो सीखते हैं, इन्हीं मेथड से सीखते हैं। ट्रायल एंड एरर मेथड होता है, ये बच्चे करते हैं ऐसा, है ना। तो इन चीज़ों को आप ध्यान में रखना है, समझ रहे कि नहीं। ये ट्रायल एंड एरर मेथड होता है। थोड़ा इसकी लैंग्वेज लिख लेते हैं हम।
भूल प्रयास से पद्धति ट्रायल एंड एरर मेथड में होता है। किसी भी कार्य को बार बार करने और गलतियाँ हटाकर सीखना। हेडिंग डाल लेना आप, भूल प्रयास पद्धति या trial and error method, trial and error method. इसमें क्या आपका है, किसी भी कार्य को बार बार करने और गलतियाँ हटाकर सीखना। किसी भी कार्य को बार बार करने और गलतियाँ हटाकर सीखना भूल प्रयास सीखना कहलाता है। किसी भी कार्य को बार बार करने और गलतियाँ हटाकर सीखना भूल प्रयास सीखना कहलाता है। भूल प्रयास सीखना कहलाता है। किसी भी कार्य को बार बार करने और गलतियाँ हटाकर सीखना भूल प्रयास सीखना कहलाता है। किसी भी कार्य को बार बार करना या गलतियाँ हटाकर सीखना भूल प्रयास सीखना कहलाता है। भूल या गलतियों के कारणों को समझना और सुधारना होता है। भूल या गलतियों के कारणों को समझना और सुधारना होता है। भूल या गलतियों के कारणों को समझना और सुधारना होता है। किसी भी कार्य को बार बार करने और गलतियाँ हटाकर सीखना भूल भूल प्रयास सीखना कहलाता है। भूल या गलतियों के कारणों को समझना और सुधारना होता है, है ना। जैसे कि आप लाइफ में कुछ डिसीजन गलत लेते हैं, फिर क्या करते हैं बाद में उसे सुधारते हैं, फिर अच्छे डिसीजन लेते हैं, उन गलतियों सीखते हैं आप ना। कहते हैं दूध के जला हुआ छाछ भी फूंक फूंक के पीता है, समझ रहे हो कि नहीं? तो ये मैटर करता है अगर कुछ आपके साथ मिसहैपन होती है या फिर दोस्ती में धोखा है ना, पड़ोसी से धोखा, बेवफाई हो गई आपके साथ, है कि नहीं, तो आप क्या करते हो बाद में उनका ध्यान रखते हो, समझ रहे हो कि नहीं? ऐसे हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज में एक लड़का था मुकुल जैन, और एक उसके साथ था मेरा रूममेट था सौरभ श्रीवास्तव। तो मुकुल जैन को एक लड़की पसंद आई, रीत, उसका नाम था सती थी, रितिका सती थी, कुछ ऐसे थी, अभी नाम मुझे नहीं याद, सती नाम था उसका, दिल्ली की लड़की थी, है ना। तो बेचारा मुकुल जैन सीधा बच्चा, भाई बात करा दे थोड़ा, है ना, है ना, क्या ठीक है भाई बात करा दे। वहाँ पे मिस्टर फ्रेशर ही बना था, भाई ठीक है भाई बात करा दें। पंद्रह दिन पता चला भाई ने खुद ही बात कर ली। <laughs> दोनों रूममेट थे बेचारे, बड़ा भयंकर साल भर चला उनके उनके बीच गृह युद्ध चला, है ना। तो बहुत दुख हुआ उसका सुन के हमें, है ना। जैनी था, जैन था वहाँ का, वो प्याज नहीं खाता था, जब थोड़ा लिट्टी लिट्टी लेता तो चिकन भी खाता है कि नहीं, तो सब चीज़ें होती थी। तो यही होता है। तो फिर वो क्या जीवन, फिर उसने ध्यान दिया उसके बाद ट्रायल एंड एरर, कभी दोस्तों पे भरोसा नहीं करना इस मामले में ना, कोशिश अपने से कर लो भाई, भले आधी अधूरी रहेगी, है कि नहीं। तो ये सब चीज़ें होती हैं ट्रायल एंड एरर मेथड।
समझ गया कि नहीं पांडे जी? हाँ। डिफेक्ट्स इन मेथड, पद्धति में दोष। Defects in method, defects in method, पद्धति में दोष। डिफेक्ट्स इन मेथड, पद्धति में दोष। इसमें क्या सफलता सुनिश्चित नहीं होती है। जो आपके सक्सेस है वो, अ, ऐसा नहीं है कि सर्टेन है, हो के ही रहेगी, ऐसा नहीं रहता, सुनिश्चित नहीं रहती है। सफलता सुनिश्चित नहीं होती है। इसमें क्या होता है, सक्सेस not certain है ना, सक्सेस is not certain. ऐसा नहीं कि फिक्स है आपको सक्सेस मिलनी है, ऐसा नहीं, सुनिश्चित नहीं, निश्चित नहीं होती है, सुनिश्चित नहीं होती है। समय ज़्यादा लगता है, इसमें क्या होता है आपका टाइम कंज्यूमिंग होता है। क्या होता है बेटे, टाइम कंज्यूमिंग होता है, बार बार आप करते हो, गड़बड़ाते हो, फिर बाद में जाके आप उसे सही कर पाते हो। इसमें क्या होता है, टाइम कंज्यूम होता है, टाइम किल होता है आपका। I hope आप समझ रहे होगे। बार बार असफल होने से आत्मविश्वास नष्ट होता है। बार बार असफल होने से आत्मविश्वास नष्ट हो जाता है। बार बार असफल होने से आत्मविश्वास नष्ट हो जाता है। सफलता सुनिश्चित नहीं होती, पहला, समय ज़्यादा लगता है, बार बार असफल होने से आत्मविश्वास नष्ट हो जाता है। बार बार आप ट्राई कर रहे हो, सामने से रिस्पॉन्ड नहीं, तब क्या होता है, आदमी डीमोरलाइज हो जाता है, डीमोटिवेट हो जाता है, है ना। बार बार असफल होने से क्या हो जाता है, आपके अंदर आत्मविश्वास जो होता है, मोटिवेशन क्या होता है, डिक्लाइन हो जाता है, ना। ये सब चीज़ें होती हैं इसमें। डिफेक्ट्स इन मेथड हो गया, पद्धति में दोष हो गया। I hope आप समझ रहे होंगे। जाओ जाओ, क्या हुआ, लिखना है? Still you at you not written. First one, success is not certain. Second one, it consume more time. बारंबार होने से वो हो जाता है, है कि नहीं, ब्लंडर। चलो नेक्स्ट, is cooperating है ना। अब क्या आ गया, रेशनल लर्निंग। रेशनल लर्निंग, बुद्धि संगत पद्धति, बुद्धि संगत पद्धति, या इसे बोलेंगे रेशनल लर्निंग मेथड। बुद्धि संगत पद्धति, या इसे बोलेंगे लर्निंग, रेशनल लर्निंग मेथड। बुद्धि संगत पद्धति, या इसे बोल देंगे rational learning method. I hope समझ रहे होंगे आप। चलिए आगे, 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 आगे मिलेगी हेडिंग है। चलो गड़बड़ हो गया, बलंडर हो गया। एक स्लाइड बस बची है बच्चों, फिर हम इसे कर देंगे कंप्लीट। ये है रेशनल लर्निंग।
ये जीवन है, कितना बढ़िया सत्य है, कटी सत्य है, बुद्धि संगत। ये दे, ये देवता गलत बना दिया, देवियां होती हैं यहाँ पे, है ना, है ना। देवता के यहाँ पे एक चीज़ रहती है और बेचारे के एक चीज़ यहाँ रहती है, ऊपर से बैलेंस करें, है कि नहीं? <laughs> समझ रहे हो कि नहीं? ये होती है एग्जैक्टली बुद्धि संगत। इसमें आप दिल की भी सुनते हो और दिमाग की भी सुनते हो, तो आप क्या होते हो, बुद्धि संगत होते हो। डेंजर लग रहा है क्या? ज्ञान क्या लगा दी सर आपने, है कि नहीं? बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, है कि नहीं? समझ में आया कि नहीं? इससे दिल और दिमाग को आपको क्या स-, एक स-, आसम, सामंजस्य बना के चलना होता है, तभी चीज़ें सही होती हैं लाइफ में, कहीं भी कभी भी, है ना। ये, ये पिक्चर नहीं है, पूरे लाइफ का सब कुछ है। अब कभी कभी दिल होता नहीं, उसे खून पंप करता है, लेकिन हम मानते हैं, देखो यहाँ दिखाया भी है, नहीं तो सारा टेडी बियर कैसे बिके उसके, उसके बिना, है कि नहीं? अगर ये इसे हटा दिया कोई साइकोलॉजी, हम हमारे तरह मास्टर कोई मिल जाए ना जो बेचते हैं आर्चिव गैलरी वाले, टेडी बियर वाले, नहीं, नहीं जैसे पहले बोलते थे वो लोग कि, अ, पृथ्वी नहीं, हमारी अर्थ क्या है, रुकी हुई सन हमारा कर रहा है, किसी ने बोल दिया नहीं हम सन के अराउंड घूम रहे हैं, निपटा देते थे उसे, है कि नहीं? वैसे हम कहते दिल कुछ नहीं होता है, है ना, हाइपोथैलेमस में सब दिमाग में सब होता है, वहाँ से होता है, तो हमें टेडी बियर वाले पकड़ के ले जाएँ, चलो चलो बताते हैं, है कि नहीं? तुम बताओ अब क्या होता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। इधर इसमें क्या होता है, आप ब्रेन और जो आपका मन, आत्मा, परमात्मा, इनका संयोजन जब करके आप करते हो तब क्या होता है, रेशनल लर्निंग होती है। आप समझ रहे हो कि नहीं? रेशनल लर्निंग में और पूरी जो हमारी वोकेशनल ट्रेनिंग या जो भी ट्रेनिंग होती है, जो कौशल वगैरह सीखते हैं, इन दोनों में बैलेंस करके आप सीखते हैं, है ना। इसके लिए बादाम खाते हैं, इसके लिए दूध पीते हैं, ये उल्टा बता दिया। इसके लिए लिट्टी लिट्टी लेते हैं, है कि नहीं, उसके लिए बादाम खाते हैं, ये भी उल्टा है, ये सही था ना। चलो आ जाओ। इसमें है बुद्धि संगत रेशनल लर्निंग में सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त साबित हुई है। सामूहिक शिक्षा के लिए, सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे, सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त साबित हुई है। सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त साबित हुई है। सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त साबित हुई है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त हुई है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। रीजनिंग मेथड है, रीजनिंग इसमें ली जाती है, दिमाग और दिल आ रहा है। वो डायग्राम नहीं था, पूरा सारा कंटेंट वहीं पे है। सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त साबित हुई है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है, रीजनिंग मेथड माना जाता है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। इसे हम क्या कहते हैं? तार्किक पद्धति माना जाता है। और हम इसे हम बोल देते हैं, इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। अधिगम की प्रक्रिया तथा सिद्धांतों के आधार पर, इलेक्ट्रिकल वाले बड़े वैसे देखते हैं मुझे, नाखुश से रहते हैं बेचारे। सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे अधिक उपयुक्त साबित हुई है। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। अधिगम की प्रक्रिया तथा सिद्धांतों के आधार पर, अधिगम की प्रक्रिया, अधिगम की प्रक्रिया तथा सिद्धांतों के आधार पर इस पद्धति में क्या, देखो आगे बात हो, अधिगम की प्रक्रिया जो मेथड्स होता है लर्निंग का, उसकी बात चल रही है, तथा सिद्धांतों जो उसके प्रिंसिपल हैं के आधार पर, के बेस्ड ऑन हम क्या करते हैं इसमें, क्या में, क्या, क्यों और कैसे, इन बातों को ध्यान में रखकर सिखाया जाता है। इन बातों को ध्यान में रखकर क्या किया जाता है बच्चों, सिखाया जाता है, है ना। कुल मिला के जैसे कि हम क्लासरूम में एजुकेशन पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, तो यही रेशनल मेथड है, बुद्धि संगत मेथड है। आ जाएगा क्लासरूम टीचिंग या लर्निंग is best, आ जाएगा आपका रेशनल दे देगा, रूट वाला दे देगा, है ना, रट्टा मार वाला, और दूसरा कौन था, ट्रायल एंड एरर दे देगा, एक पाउलो दे देगा, और एक ऑप्शन में डाल देगा रेशनल लर्निंग मेथड। आपको उसके साथ जाना है रेशनल लर्निंग में, इसमें स्किल सबसे ज़्यादा, क्योंकि इसमें क्या, क्यों और कैसे आता है, इन बातों का ध्यान रखा जाता है। सामूहिक शिक्षा के लिए यह पद्धति सबसे उपयुक्त है, सबसे क्या है, प्रूव्ड और आ, सबसे बेस्ट मेथड माना जाता है क्या करने के लिए, पढ़ाने के लिए, क्लासरूम टीचिंग के लिए। इसे तार्किक पद्धति माना जाता है। इसमें क्या होता है कि बच्चा क्या होता है, रीजनिंग लगाता है अपना, ये करीब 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 देखा जाए मैथमेटिकल मेथड है। मैथमेटिकल चीज़ ऐसी है जो कि हमें आसानी समझ में आती है, हमारे ब्रेन आईक्यू को बढ़ाने में सहयोग करती है। तो हमारे आईक्यू ब्रेन तक मैसेज को पहुंचाना है तो जो रेशनल मेथड से अगर कंटेंट डिलीवर करोगे आप, सी I T holder अगर बच्चा पढ़ा रहा है तो उसका तरीका अलग होगा इस टीचर का। I hope आप समझ रहे होंगे इसमें। इसमें और एक चीज़ बात मेंशन की, अधिगम की प्रक्रिया तथा सिद्धांतों के आधार पर इस पद्धति में जो आपके लर्निंग मेथड्स हैं, लर्निंग प्रिंसिपल है, बेस्ड ऑन उसके क्या बताया जाता है, what, Y और हाउ, इन तीनों चीज़ों में फोकस किया जाता है। मैंने पहले दिन इधर लिखा था, याद होगा आपको, है ना, कि हम पढ़ेंगे, इंस्ट्रक्टर बताता है क्या, क्यों और कैसे, मैंने यहाँ पे लिखा था, मुझे थोड़ा थोड़ा याद है, कुंजो कुंजो, है ना। तो यहाँ पे हम पहुँच गए, तो आप जब इंस्ट्रक्टर बनेंगे तो आप बताओगे है क्या, ये कैसे है और क्यों है, ये बता ले जा रहे हैं तो बच्चों को समझ में अच्छे से आ जाएगा। बच्चा समझेगा, उसका मोटिवेशन बनेगा, उसे कंसेप्ट क्लियर होंगे तो क्लास से भागेगा नहीं, क्लास डेली आएगा, है कि नहीं, बहाने नहीं मार, बहाने नहीं, बहानाबाजी नहीं करता हो और चीज़ों को अच्छे से कर लेता है। इन बातों को ध्यान में रखकर सिखाया जाता है, इन बातों को आप क्या करते हैं, बिल्कुल ध्यान में रख के बताया जाता है। चीज़ें क्लियर है? बच्चियाँ सोच रही कब ब्रेक मिले, कब तैयारी करें, कितना जल्दी ख़त्म हो जाए, तभी एक बार भी नहीं, नहीं समझ में आया। समझ में सबको आया? देखो आया पीछे, यस सर, उनको भी आया, उनको भी ब्रेक चाहिए। ये सब मेथड है। देखो तीनों मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ ध्यान रखना है, इसका साथ हमारा पूरा रहेगा, इसका, इस वाले कंटेंट का पूरा साथ आगे चलेगा, हमारे साथ रहेगा। इसमें क्या आपको क्या बताया जाता है, क्यों, कैसे, कहें, ये सब चीज़ें बताई जाती हैं। I hope आप समझ रहे होंगे। तो अभी आ, मैं ब्रेक दूंगा।